What is up everyone, this is me Jazz and welcome to my channel Jazz Life. आज इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ अपनी म्यूज़िकल जर्नी, या फिर आप बोल सकते हो कैसे म्यूज़िक में इंटरेस्ट आया, कैसे म्यूज़िक आया मेरे अंदर, समझ में मेरे को आया कि मेरे को म्यूज़िक में कुछ करना चाहिए या फिर म्यूज़िक में मेरे को इंटरेस्ट है। सारी चीज़ों के बारे में आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। सो गाइज, ये जो क्वेश्चन है बहुत बार आप लोगों ने मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछा है, लाइव स्ट्रीम्स में पूछा है, बट ये जो टॉपिक था ये पेंडिंग था काफ़ी टाइम से। आई थिंक एक साल तो इसको हो ही गया होगा या फिर एक साल से ज़्यादा भी हो गया होगा। सो चलो आज इस वीडियो में डिस्कस कर ही लेते हैं कि कैसे मैं म्यूज़िक में आया, इंटरेस्ट कैसे मेरा बिल्डअप हुआ। सो, बहुत टाइम पहले की बात है, मैं अराउंड होऊंगा छः सात साल का, एग्जैक्टली मुझे याद नहीं है, बट बहुत छोटा था। आई थिंक स्कूल में भी मैं जाता था या नहीं जाता था, बट आज भी मुझे वो टाइम याद है। आपको याद होगा छोटे से ड्रम्स आते थे, ड्रम्स से मेरा मतलब है प्लास्टिक के जो बच्चों के खिलौने होते हैं ना, टॉयज़ होते हैं वो। एंड इतना एक्साइटेड मैं रहता था कि उसको गले में डाल के और डम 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 बजाता रहता था घर में। एंड उस टाइम पे मैं कहता था कि मैं बड़े होके बैंड वाला बनूंगा। एंड जब भी हम कभी भी रोड पे जाते थे, मतलब रोड से निकल रहे हैं, कोई शादी बारात होती थी, तो वहाँ पे क्या होता था, मतलब जो बारात होती है उसको देख के मतलब इतना एक्साइटेड हो जाता था मैं। और मैं ये बोलता था बचपन में कि मैं बड़े होके बैंड वाला बनूंगा, बिकॉज उस टाइम पे इतना कोई म्यूज़िक का नहीं था स्कोप, करियर इस टाइप से तो कुछ ज़्यादा था ही नहीं। म्यूज़िक जो हम सुनते थे एंड जो देखते थे शादियों में वही चीज़ें होती थी। सो उसी को देख के मेरा जो था, मतलब एक छोटे बच्चे का जैसे होता है कि बड़े होके ये बनना है, सो मैं बोलता था कि मैं बड़े होके बनूंगा बैंड वाला। सो जैसे जैसे मैं बड़ा हुआ बैंड वाला तो मुझे बनना ही था बचपन से। एंड अराउंड मैं आ गया था नाइन्थ, एट्थ या नाइन्थ में आई थिंक आ गया होऊंगा, नहीं नहीं उससे भी नीचे, सेवेंथ, सिक्स सेवेंथ में आई थिंक मैं आ गया होऊंगा। एंड देन uh, मेरी जो सिस्टर है वो बाहर आई थी दिल्ली में पढ़ने के लिए। एक चीज़ मैं आप लोगों को और बता दूं कि मैं दिल्ली में रहता हूं बट मैं दिल्ली से नहीं हूं, मैं बेसिकली यूपी से हूं। एंड अगर यूपी में कहां से हूं आपको जानना है सो इधर एक वीडियो मिल जाएगी, वहां पे मैंने एक क्राउड प्ले करा था, आप लोगों को शायद पता चल जाए। सो बेसिकली मैं यूपी से हूँ एंड काफ़ी टाइम से, आई थिंक छः सात साल हो गए होंगे, सात साल आई थिंक पूरे नहीं हुए, मैं दिल्ली में रहता हूँ। सो uh, तब की बात है। सो यूपी से मेरी जो सिस्टर है उन्होंने ट्वेल्थ के बाद आ गई थी वो दिल्ली, ग्रेजुएशन उन्होंने दिल्ली से करी थी। एंड उस टाइम पे भी मैं बोलता था कि मैं बैंड वाला बनूंगा। अच्छा जी चलो ठीक है। देन धीरे धीरे आप लोगों को याद होगा कि जो डीजे होते हैं, जैसे जो सेटअप्स होते हैं शादियों में, वो देख के बहुत एक्साइटेड होता था। मतलब किसी भी शादी में जाना है, बाकी चीज़ें गई भाड़ में, किसकी शादी है मुझे कुछ मतलब नहीं है, मुझे बस देखना होता था अरे गाने चल रहे हैं, अरे वाह लाइट्स, बहुत इंटरेस्टिंग मेरे को लगता था। सो, जैसे जैसे मुझे थोड़ा सा समझ में आया एंड जैसा कि मैंने आपको बताया मेरी सिस्टर गई थी बाहर एंड वहाँ से जब उन्होंने पढ़ाई करी, सो दिल्ली की लाइफ आपको पता ही है चाहे जैसी हो जाए, मेट्रो सिटीज़ की जो लाइफ स्टाइल होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट ही होता है एंड जैसा कि हमेशा होता ही है। सो वहाँ पे उन्होंने मेरे को बताया कि ये जो तेरे को म्यूज़िक में इंटरेस्ट है ना, सो ये डीजे होता है, डीजे होता है डिस्क जॉकी। बट आज भी अगर आप यूपी में या फिर बिहार में या फिर और भी जो इस टाइप की, इनफैक्ट महाराष्ट्र में भी काफ़ी सारी जगह है, अगर आप दिल्ली एनसीआर की बात करोगे सो गाज़ियाबाद या फिर इस टाइप की जगह है, आज भी जो डीजे होता है ना शादियों में जो होता है, लोग उसको बेसिकली डीजे वाला बोलते हैं एंड डीजे उस सेटअप को बोलते हैं। बट बेसिकली डीजे सेटअप नहीं होता है, डीजे होता है डिस्क जॉकी, एक पर्सन, एक इंसान जो म्यूज़िक प्ले करता है। डीजे इसलिए बोलते थे बिकॉज डिस्क जॉकी, डिस्क आती थी उसके थ्रू। आजकल के टाइम में तो सारी डिस्क चली ही गई हैं, आज तो सब पेन ड्राइव से होता है, बट उस टाइम पे डिस्क जॉकी बोलते थे। डीजे आज भी लोगों को मेट्रो सिटीज़ में पता है कि क्या होता है, बट वहाँ पे डीजे क्या होता था, सेटअप, डीजे लगवाना है, शादी में डीजे लगवाना है। सो चलो धीरे धीरे जो मेरा इंटरेस्ट है वो बिल्डअप हुआ। सो, मैंने क्या किया, जितने भी वो डीजे वाले होते थे ना, जैसे जो गली मोहल्ले वाले होते थे, सो, मैं उनके पास गया। उस टाइम मेरे पास नई नई बाइक आई थी, आई थिंक 2007 या फिर 8 की बात होगी। नई बाइक में नहीं, बाइक तो मेरे पास आई थी टेन में, टेन या नाइन में आई थी, टेन में आई थी शायद, बट सेवन, टू थाउजेंड सेवन में मैंने स्टार्ट करा उनके पास जाना, जो भी डीजे वाले इस गली मोहल्ले में होते थे। सो, उनके पास गया मैं एंड उनसे बोला भैया आपको जहाँ भी जाना है ना आप मुझे बताना, मैं चलूँगा आपके साथ और मैं आपसे कोई पैसे नहीं लूँगा। उस टाइम मेरे पास बाइक भी नहीं थी, उस टाइम मेरे पास साइकिल थी, मैं साइकिल से ऐसे ही बोलता था। तो अब भाई उनको अगर कोई फ्री में बंदा मिल रहा है तो कोई क्यों मना करेगा। सो धीरे धीरे एक दो बारी मैं साथ में गया, मैंने देखा, फिर धीरे धीरे मैंने research करी। अब देखो पढ़ाई लिखाई तो कर ही रहा था मैं, सीबीएसई बोर्ड से पास आउट हूँ एंड तो थोड़ा बहुत चीज़ें मेरे को पता था, मतलब इतना भी नीचे नहीं था पढ़ाई में मैं, अच्छी वाली मैंने ग्रेजुएशन करा है वैसे अभी तक तो। सो पढ़ाई उतना मैं पढ़ा लिखा था। सो धीरे धीरे समझ में आया कि क्या एग्जैक्टली होता है। फिर कंप्यूटर्स में काफ़ी शौक था मेरे को, सो धीरे धीरे research करी उसके बारे में कि क्या डीजेइंग होता है। देन जो मेरे को पता चला वो फर्स्ट सॉफ्टवेयर मेरा था वर्चुअल डीजे, आप सभी को पता है। उसके थ्रू मैंने डीजेइंग करनी स्टार्ट करी, काफ़ी चीज़ें मैंने करी वहाँ पे एंड धीरे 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 वो चीज़ बढ़ती गई और भी सॉफ्टवेयर्स एक्सप्लोर करता रहा। बट मैं वर्चुअल डीजे अपने लैपटॉप से प्ले करता था। इनफैक्ट काफ़ी सारी जगह पे मैं अपना पीसी तक लेके गया हूँ, स्क्रीन और पीसी तक लेके गया हूँ प्ले करने के लिए। मतलब इतना मेरे को शौक था एंड मैं पैसे वैसे कुछ नहीं लेता था। देन धीरे धीरे टाइम बढ़ता गया, स्कूलिंग भी चलती रही, साथ में मैं पार्टीज़ वगैरह में भी जाता रहता था। एंड फिर एक टाइम आया कि थोड़ा सा ना, मतलब जब कर लिया था तो लगता था यार ये क्या काम है, थोड़ा सा अच्छा करना चाहिए। सो uh, मेरे फैमिली में एक शादी थी, मतलब uh, जैसे रिलेटिव्स होते हैं, काफ़ी क्लोज फैमिली में एक शादी थी। सो वहाँ पे मैं गया, मतलब गया क्या वहाँ पे था जो शादी हो रही थी। सो I think किसी मम्मी की दीदी की पता नहीं क्या थी, कुछ थी एग्जैक्टली मेरे को भी नहीं पता, मम्मी की मामी की बेटी की शादी थी, एग्जैक्टली कुछ था। सो वहाँ पे अच्छा खासा डीजे सेटअप लगवाया था, सेटअप बोल रहा हूँ मैं, सो सेटअप लगवाया था। सो वहाँ पे मैंने उनको उनसे भी बात करी कि ऐसे ऐसा है और मैं प्ले करूँगा। अब भैया घर की शादी थी और मैंने मतलब हमारी फैमिली से ही पैसे जा रहे थे और तो मैं मेरे को कौन मना कर सकता था। सो मैंने वहाँ पे उनसे बात करी, सो पूरी पार्टी मैंने एंजॉय करवाई। Then उसके बाद धीरे धीरे उन्होंने मेरे को बोलना बुलाना शुरू करा। तो धीरे धीरे एक्सपीरियंस बढ़ता रहा, बट फिर भी लगा यार ये थोड़ा सा जो है लेवल अप करना पड़ेगा। सो धीरे धीरे और बात हुई, मैं किसी और के पास गया एंड वहाँ पे उन्होंने बोला कि आप ये जो कर रहे हो ना, आपके लिए ये चीज़ नहीं है। आप जो जिस सिटी से मैं था वहाँ पे जो टॉप के सेटअप्स हैं आप उन पे मतलब उनको अप्रोच करो और उनके साथ आप प्ले करो, उनके सेटअप पे प्ले करो। सो मैंने कहा ठीक है देखते हैं। सो एक दिन उन्होंने ही मेरे को भेजा। सो करते करते धीरे धीरे करते करते टाइम ऐसा आ गया कि एक जो जिस सिटी में मैं था उसकी टॉप पार्टीज़ में करता था, जो काफ़ी मेयर एंड इन इन सब टाइप के लोग होते हैं, वो पार्टीज़ में उनकी करता था पर्सनली। फिर धीरे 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 साथ में चल तो रही थी मेरी पढ़ाई एंड साथ में ये सब भी चल रहा था। बट एक जगह क्या हुआ था, जब मैंने नई बाइक ली थी 2009 में, सो वहाँ पे क्या था, जब वो मेरे को बुलाते थे सो मेरी बाइक से वो लोग चले जाते थे कि पेमेंट लेनी है, ये लेनी है, इधर से उधर भैया वो करते रहते थे। एंड जब आप नई बाइक लेते हो सो आपने भी सुना होगा कि इतनी तेज़ स्पीड में नहीं करते हैं। एंड वो मेरे से आके बोलते थे कि 110 दौड़ा के आ रहा हूँ, 120 दौड़ा के आ रहा हूँ। सो धीरे धीरे मैंने उनसे भी काटनी शुरू करी कि नहीं भाई अब मैं तुम्हारे पास नहीं आऊँगा, मैं अपने शौक़ के लिए आ रहा था, मैं अपनी चीज़ का नुकसान थोड़ी करवाऊँगा। सो ये चीज़ भी मेरे साथ हुई थी, बट मैंने छोड़ा नहीं। फिर धीरे धीरे जब लेवल बढ़ता गया, फिर एक टाइम आया जब सबसे टॉप के जो सिटी में थे उन्होंने मेरे को उनसे जब मैं मिला, उन्होंने मेरे को देखा, सो उन्होंने कहा आओ मेरे पास। तो उन्होंने मेरे को फर्स्ट टाइम बताया था एबल्टन, बट आज वो इस दुनिया में नहीं है। सो आज भी मैं उन्हें मिस करता हूँ। एबल्टन मैंने फ़र्स्ट टाइम उनसे ही मतलब सीखा नहीं था, उन्होंने एटलीस्ट मुझे बताया था एबल्टन के बारे में एंड बीट मेकिंग उन्होंने बताई थी। अब देखो उन्होंने काफ़ी चीज़ें मेरे को बताई थी, लेकिन उस चीज़ को प्रैक्टिस करना, मुझे याद है जो मैंने सी डी प्लेयर्स यूज़ करे थे वो थे पाइनियर के एम के थ्री वन थाउजेंड जो मॉडल आता था, अब आना बंद हो गया है। एंड उस टाइम पे वो लेजेंडरी मॉडल होता था भाई, किसी के हाथ में अगर वो आ जाए तो मतलब क्या कहना कि मतलब एकदम टॉप लेवल का वो प्लेयर था। सो वो मैंने यूज़ करा था, काफ़ी उन्होंने मेरे को बताया था। फिर धीरे धीरे मैंने उस पर प्रैक्टिस भी करी थी, उनके पास जाता था और काफ़ी पार्टीज़ भी प्ले करता था। तो धीरे धीरे सारी चीज़ें होती रही। Then उनके पास एक ब्रांड थी ओ एच एम, वो डिस्ट्रीब्यूटर थे वहाँ पे। सो uh, उन्होंने एक बारी कुछ उनका शोकेस था, शोकेस नहीं, कुछ उनका डेमो था, सो काफ़ी उन्होंने बुलाया था लोगों को, सो मेरे को भी बुलाया था। वहाँ पे एक बंदा आया था, एंड उसने वो अपनी वही हाँकने पेलने वाली बातें वो बोल रहा था कि मैं ये करता हूँ, मैं वो करता हूँ। मैंने कहा ठीक है भाई। मैंने कहा कौन सा यूज़ करते हो आप डीजेइंग के लिए सॉफ्टवेयर? सो उन्होंने मेरे को बताया कि वो एफ एल स्टूडियो यूज़ करते हैं एंड मेरे को वो नहीं पता था। मैंने कहा ठीक है। फिर मैंने जाके ग-, research करी, अच्छा एफ एल स्टूडियो ये होता है, ठीक है ठीक है ठीक है। करी research करी, फिर पता चला कि भाई ये डीजेइंग के लिए नहीं है, ये म्यूज़िक प्रोडक्शन के लिए है। फिर धीरे धीरे उस पर चीज़ें करते रहे एंड then time बीतता गया बीतता गया। फिर जब मैं दिल्ली आया तो यहाँ पे थोड़ी सी अपॉर्चुनिटीज़ और मेरे को मिली। एंड एक चीज़ मैं और बता रहा हूँ, ये जितनी भी चीज़ें मैंने research करी थी ना, मैंने उस टाइम पे करी थी, वो एक जी बी का जो नेट मिलता था ना पूरे एक महीने के लिए, वो उस पर मैंने वो थ्री जी उस टाइम मिलता था एंड वहाँ पर भी टू जी आई थिंक उस टाइम पे चलता था, सो उसी पे मैं करता था एंड टू जी की भी लिमिट होती थी। देन जब दिल्ली में आया सो ब्रॉडबैंड यहाँ पे आया, ब्रॉडबैंड दिल्ली में आते सारी सबसे पहले मैंने ब्रॉडबैंड लगवाया था। सो चीज़ें और research करी, देन उसके बाद पता चला अच्छा music production. So music production में भी मैंने एक जगह कोर्स करा, बट वहाँ पे आई थिंक थ्री मंथ्स या फिर छः, छः महीने का कोर्स था, बट कुछ नहीं उन्होंने बताया, मैं नाम नहीं बताऊँगा। देन धीरे धीरे मुझे पता चला कि खुद मुझे लोगों से मिलना पड़ेगा, खुद आ, सीखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। सो सारी चीज़ें मैंने करी एंड करते करते आज थोड़ा बहुत तो चीज़ें मेरे पास आ ही गई हैं, मुझे समझ में आ ही गई हैं। एक चीज़ और मैं बताना भूल गया, जब मैं दिल्ली में नहीं था सो मैंने रीमिक्सेस तब भी बनाए हैं एंड मैंने वर्चुअल डीजे पे रीमिक्सेस बनाए हैं। आई थिंक लीजो का एक गाना था, मैंने उसका एक इंट्रो पोर्शन ले लिया था एंड वर्चुअल डीजे में वो लूप करके उसके ऊपर एक गाना डाल दिया था। वो बेसिकली गाना था जो कावड़ लेके जाते हैं जब वो आई थिंक शिव जी का सावन का महीना आता है, सो वहाँ पे उस वाले टाइम में कावड़ लेके जाते हैं। सो काफ़ी सारे आपने देखा होगा जल जलूस नहीं बोलते हैं उसको, झांकियाँ टाइप की निकलती हैं, पूरा रैली टाइप की जो बेसिकली होती है। सो वहाँ पे मैंने एक गाना बनाया था, मैं आपको गाने का नाम भी बताता हूँ। गाना भजन कुछ भी इसी टाइप से है, मेरा मन है गयो लट्टा पट्टा, इस टाइप का वो ट्रैक था एंड मैंने वो सिर्फ लीजो के किसी ट्रैक से वो वर्चुअल डीजे से उसको <laughs> रीमिक्स कन्वर्ट कर दिया था। बेसिकली वो मैंने लूप लगाया था। सो धीरे धीरे ये मैं आपको दिल्ली की बात नहीं, पहले की यूपी की बात बता रहा हूँ। देन उसके बाद जब दिल्ली आया काफ़ी सारी चीज़ें पता चली एंड उस टाइम पे भी मेरा मन था डीजेइंग का, सो डीजेइंग में मैं था। डीजेइंग में मैंने काफ़ी जगह जो है जॉब करा एंड अलग से मैंने जो है परफॉर्म भी करा। बट धीरे धीरे कई जगह मुझे लगने लगा कि यार ये क्या है कि डीजेइंग अब उतना नहीं है। एंड स्टार्टिंग से ही जैसे मैंने अभी आपको पहले बताया था, मैं पढ़ाई भी कर रहा था, क्लासेस भी मेरी चल रही थी एंड उसके पढ़ाई चल रही थी एंड साथ में मैं जो डीजेइंग का चीज़ थी मैं वो भी करता था। मेरे को याद है अभी भी मेरा नेक्स्ट एग्ज़ाम होता था और मैं सुबह दो दो बजे भी घर पे आता था एंड चलती थी ऐसे लाइफ बिकॉज वो शौक़ था, वो पैशन था। एग्ज़ाम होता था तो एग्ज़ाम देने भी जाता था उसके बाद। सो, ऐसी कोई मजबूरी नहीं थी बट वो मेरा शौक़ था। बट उस शौक़ ने मेरे को काफ़ी ज़्यादा जो है चीज़ें सिखाई हैं, एक्सपीरियंस मेरे को दिया है। एंड आज भी, आज तो वैसे डीजेइंग मेरी बहुत कम हो गई है, इनफैक्ट बिल्कुल ना के बराबर है, मैं करता ही नहीं हूँ, कंट्रोलर भी पता नहीं मेरा कहाँ पड़ा है। सो, अब थोड़ा सा म्यूज़िक प्रोडक्शन में आ गए हैं। सो, ये कुछ कुल मिला के मेरी लाइफ थी म्यूज़िक की, ये मेरी जर्नी थी एंड जब uh, मेरे पास ब्रॉडबैंड आया सो असली नॉलेज मुझे तभी मिली एंड तभी थोड़ा सा और ग्रो हुआ मैं एंड आज धीरे धीरे करते करते थोड़ा सा इतना ग्रो तो हो ही गए हैं। एंड अगर अब आप बोलोगे कि तूने दो चीज़ें करी सो मेरा स्टार्टिंग से ही मन था। तो मैंने सोचा था वैसे इस वाले टॉपिक पे एक अलग से वीडियो बनाऊं बट क्यों ना अभी माहौल बना हुआ है सो इसी वीडियो में मैं आप लोगों को ये चीज़ भी, आप लोगों के साथ ये चीज़ भी शेयर कर लूँ। तो आप लोगों ने काफ़ी बार सुना होगा कि लोग बोलते हैं अगर आप एक काम करते रहोगे तो आप ज़रूर सक्सेसफुल हो जाओगे एंड अगर आप दो चीज़ों में पैर डालोगे या फिर दो चीज़ों में हाथ डालोगे सो हो सकता है कि आपके पास सिर्फ फेलियर आए। तो देखो, मैं ऐसा नहीं मानता, मैंने स्टार्टिंग से ही मेरा प्लान था कि मैं म्यूज़िक भी करूँगा, साथ में पढ़ाई भी करूँगा एंड पढ़ाई से एटलीस्ट आज मैं जॉब तो कर ही रहा हूँ एंड म्यूज़िक से भी हल्का फुल्का मैं कर रहा हूँ। अब मैं ये नहीं कह रहा कि मैं बहुत ही अच्छे लेवल पे हूँ, मैंने बहुत सारे ट्रैक्स बनाए हैं जो कि मतलब रिकॉर्ड तोड़ दिया है जिन्होंने, टॉप चार्ट्स हैं, बिल्कुल नहीं। म्यूज़िक ऐसा मेरा पैशन था जो आज भी मैं फॉलो कर रहा हूँ, पहले भी था, वो बचपन से जो था ना बैंड वाला बनने का, उस टाइम पे मैंने ये नहीं सोचा था कि मुझे एक ऐसा ट्रैक बनाना है जो बिल्कुल ही फेमस हो जाए, नहीं, शौक था, मैं आज भी अपना शौक पूरा कर रहा हूँ। एंड अगर अब एक बात निकल के आती है, सक्सेसफुल, क्या मैं सक्सेसफुल हूँ या नहीं हूँ? सो देखो, सक्सेसफुल की डेफिनेशन सबके लिए अलग-अलग होती है एंड अगर मैं अपने आप को मानूँ तो मैं सक्सेसफुल अपने आप को मानूंगा, because successful exactly क्या हुआ? सक्सेसफुल वो अगर आपको कुछ चीज़ चाहिए और अगर आप ले पा रहे हो सो आप सक्सेसफुल हो। चलो एक और चीज़ बताता हूँ, मैं कॉमर्स बैकग्राउंड से हूँ एंड आई थिंक इलेवेंथ में मैंने इकोनॉमिक्स में एक चीज़ uh, मेरे को पता चली थी जो सिखाई थी, नीड एंड वांट में फ़र्क होता है। नीड जो आपकी बेसिक नेसेसिटीज़ हैं जिसके बिना आप नहीं रह सकते हो, लाइक खाना, खाना पीना एंड घर एंड आप बोल सकते हो कपड़े। सो ये सारी चीज़ें जो है ये बेसिक नेसेसिटीज़ है। अब वांट क्या हुई? मुझे ये वाले कपड़े लेने हैं, मुझे लेवाइस की जीन्स लेनी है, मुझे स्पाइकर की जीन्स लेनी है, या फिर मुझे कोई चार सौ रुपये वाली लोकल जीन्स लेनी है, चार सौ रुपये से काम चल रहा है, लेकिन मुझे स्पाइकर की चाहिए चार हज़ार वाली जीन्स, लेवाइस की चाहिए आठ हज़ार वाली जीन्स। सो ये हुई हमारी वांट। सो देखो, वांट कभी भी ख़त्म नहीं होती है। एंड सक्सेसफुल वाली बात पे अब वापस आ रहा हूँ, ये नीड और वांट की मैंने आपको चीज़ बता दी। 2010 के अराउंड मेरे को एफ एल टेन या इलेवन के अराउंड मेरे को एफ एल स्टूडियो पता चल गया था, लेकिन आ मैं पहले से वही यूज़ कर रहा था क्रैक वर्जन्स जो सब लोग करते हैं, आप लोग भी कर रहे होगे, सो मैंने भी करा था। बट नेक्सस, आप अगर नेक्सस देखो सो उस टाइम पे भी मैंने देखा था एंड आज मैंने नेक्सस, इन नेक्सस के काफ़ी सारी चीज़ें परचेज करी हैं। सो क्या वो जो मेरी वांट थी आज पूरी नहीं हुई है? अगर मैंने आज नेक्सस नाइनटीन थाउजेंड का परचेज करा है, सो अब मेरी नीड, नीड नहीं सॉरी वांट जो है वो और बढ़ेगी।
नेक्सस का डेढ़ लाख वाला पैक लो। सो, वो कभी भी ख़त्म नहीं होती है जो आपकी वांट्स होती हैं। अब चाहिए तो मुझे बहुत कुछ, इनफैक्ट सबको चाहिए होता है बहुत कुछ, एक चीज़ से पेट तो भरता नहीं है। सो सेम चीज़ है, आपकी जो वांट्स है वो कभी ख़त्म नहीं हो सकती हैं। आप चाहे जो भी चीज़ ले लो, अगर आप आज दस रुपये की चीज़ अफोर्ड कर रहे हो सो आपको लगेगा सौ रुपये वाली चीज़ ले लो। सौ रुपये की चीज़ आप अफोर्ड कर पा रहे हो, फिर आपको लगेगा हज़ार वाली, देन हज़ार तो लगेगा दस, फिर एक लाख। सो ये चीज़ें चलती रहती हैं। एंड अगर आप देखोगे कि आप सक्सेसफुल कब हुए, सो आई थिंक ऐसा कोई पॉइंट नहीं आएगा। बिकॉज अगर आप बहुत छोटा सा एग्जाम्पल लेता हूँ लेकिन बहुत बड़े इंसान का एग्जाम्पल लेता हूँ, अगर आप मुकेश अंबानी की बात करो सो भाई मतलब कितना पैसा है उनके पास हम लोग सोच भी नहीं सकते। लेकिन क्या आज वो स्टिक हुए पड़े हैं कि नहीं अब मुझे इससे ज़्यादा नहीं कमाना है? नहीं ना। आज भी अगर आप उनको देखो तो क्या क्या टेक्नोलॉजी वो लेकर आ रहे हैं, किस किस चीज़ में वो इन्वेस्ट कर रहे हैं। सो कहीं ना कहीं आपके मन में भी, आपके क्या हर एक के मन में होता है कि हम हमेशा अच्छा करें, हम ज़्यादा कमाएं। सो वो कभी भी रुक नहीं सकता है। एंड अगर आप सोच रहे हो कि आप उसके बेसिस पे जज कर रहे हो कि आप सक्सेसफुल हो या नहीं हो, सो आप गलत हो। आप देखो आपकी क्या नीड्स थी जो फुलफिल हो रही है, एंड आप वांट्स अगर आप अपनी थोड़ी सी भी फुलफिल कर पा रहे हो सो आप सक्सेसफुल हो। जैसा कि मैं अपने आप को मानता हूँ मैं सक्सेसफुल हूँ। हालांकि इतना कुछ मैंने उखाड़ा नहीं है लाइफ में, मतलब इतना तो कुछ भी नहीं उखाड़ा, लेकिन फिर भी आज अच्छे से रह रहा हूँ, खा रहा हूँ, पी रहा हूँ। एंड अगर कुछ चीज़ चाहिए सो छोटी मोटी चीज़ें मैं ले पाता हूँ। आपके सामने सारी चीज़ें मेरी लाइफ है, जो जो चीज़ें लेता हूँ मैं करता रहता हूँ, आई मीन वीडियोस बना के आपको दिखाता रहता हूँ। सो कुल मिला के ये थी मेरी म्यूज़िक की जर्नी। एंड अब मैंने स्टार्ट कर दिया है आज से करीब तीन साल पहले, 2018 में ही मैंने सारा सामान लिया था, मार्च का टाइम था, डेट एग्जैक्टली मेरे को याद नहीं है। मैंने इक्विपमेंट्स ली थी, आपको पता होगा आज भी वीडियोज़ होंगी, काफ़ी गंदी सी वीडियोज़ होंगी। सो उस टाइम पे तो कुछ पता नहीं था, बट फिर भी धीरे धीरे इम्प्रोवाइज़ किया, सामान लिया, एक्सपीरियंस लिया, पता चली क्या क्या चीज़ें होती हैं, क्या क्या उनसे काम होता है। एंड धीरे धीरे यूट्यूब पे काम करना शुरू करा, करते रहे करते रहे। बीच में 2020 तो भाई सब लोगों के लिए बहुत बुरा गया था, बट मेरे लिए तो और भी ज़्यादा बुरा गया। अ, मेरा चैनल जो है सस्पेंड हो गया था, हैक हो गया था, फिर सस्पेंड हो गया था, काफ़ी सारी चीज़ें हुई, लाइसेंस मेरे रिवोक हो गए थे। बट उसके बाद भी मैंने सोचा भाई रुकना नहीं है, बिकॉज 2019 मेरा अच्छा गया था, बिकॉज अच्छा था वो बम्प अच्छा था। जो नया यूट्यूब स्टार्ट करा था एक नई चीज़ थी मेरे लिए, सो काफ़ी इंटरेस्ट उसमें आ रहा था। बट कहीं ना कहीं रुकावट रुकावटें तो आती हैं, सो रुकावटें आई एंड उसको पार करके आगे निकल गए। एंड आज आपके मैं सामने हूँ एंड अब मेरे पास तीन चैनल हैं और मैं कोशिश कर रहा हूँ कि सब पे मैं एक्टिव रहूँ। कई बार थोड़ा सा गैप हो जाता है, बट सब पे मैं एक्टिव रहूँगा। मेरी पूरी कोशिश है जब तक ज़िंदा हूँ मैं एक्टिव रहूँगा। अब आई थिंक वीडियो बहुत लंबी हो गई है, सो वीडियो को एंड करने का टाइम आ गया है। काफ़ी लंबी वीडियो हो गई है, शायद आप लोगों ने देखी होगी या नहीं देखी होगी, बट देखी होगी तो एक काम करना, एक स्माइली तो एटलीस्ट शेयर कर देना। एंड एक चीज़ मैं आपको बस लास्ट में ये बोलना चाहूँगा, आप बहुत सारी मोटिवेशनल अगर वीडियोस देखोगे कि ऐसा हुआ है, ऐसे लाइफ में करा है, ऐसी स्ट्रगलिंग थी, ऐसा वो था, तो देखो कोई भी चीज़ अगर आपको बता रहा है ना तो आप सुन सकते हो, आप उसको महसूस नहीं कर सकते हो। लाइफ के तरीके आपको कोई बता सकता है लेकिन जीना नहीं सिखा सकता है, वो आपको खुद ही सीखना पड़ेगा। अब आपकी मर्ज़ी है, अगर आप यूट्यूब पे हो तो जाके आप टी सीरीज़ या फिर सोनी का जो चैनल है उस पर कमेंट करो कि मेरे पे व्यूज़ नहीं आते हैं, जो कि उससे उसके बाद भी नहीं आएंगे, या फिर आप मेहनत करते रहो। इनफैक्ट अगर आप म्यूज़िक में हो या फिर किसी और चीज़ में हो, बस आप मेहनत करते रहो, रुको मत। रोना तो भाई रोते रहोगे ज़िंदगी भर, ये नहीं है वो नहीं है, लेकिन काम मत रोको। काम नहीं रोकोगे तो कभी ना कभी सक्सेसफुल हो जाओगे। एंड सक्सेसफुल की कोई लिमिट नहीं है कि यहाँ पे बंदा आ जाता है तो सक्सेसफुल है, यहाँ पे सक्सेसफुल है, यहाँ पे सक्सेसफुल है, कोई लिमिट नहीं है। आप अपनी ज़रूरतें पूरी कर पा रहे हो थोड़ी बहुत, सो आप सक्सेसफुल हो। सो I hope ये मेरी बातें, मेरी जो लाइफ का जो म्यूज़िक की मेरी बेसिकली जर्नी थी वो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो एक स्माइली बस कमेंट में कर देना, मैं समझ जाऊंगा आपको अच्छी लगी है। सो, चलो मिलते हैं आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। कोई व्लॉग वगैरह भी शूट करूंगा तो लेकर आऊँगा। आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे बहुत ही जल्दी किसी भी चैनल पे, कभी भी कभी भी। ये थोड़ा सा ऑफ हो गया, वियर्ड हो गया थोड़ा सा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।